नमस्कार साथियों, मैं एडवोकेट विनय पांडे, इलाहाबाद। आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि जैसा कि आप लोग जानते हैं कि पिछले लगभग एक हफ्ते से जो है, जब से जो है हापुड़ का घटना हुआ है, तब से जो है न्यायपालिका पूरे उत्तर प्रदेश की जो है ठप पड़ी हुई है और अधिवक्ताओं की एक ही मांग है कि जो भी दोषी पुलिसकर्मी हैं उनको जो है सस्पेंड किया जाए, जो कि मतलब एक महिला अधिवक्ता पर जो है लाठीचार्ज किए और एसपी को मतलब हापुड़ के एसपी और हापुड़ के डीएम को जो है, जो कि मुख्य अधिकारी होता है, जिसके आदेश पर ही लाठीचार्ज होता है, उनको वहाँ से हटाया जाए। तो ये सारी चीज़ें हैं, इसकी मांग को लेकर जो है लगातार आंदोलन कर रहे हैं अधिवक्ता और उत्तर प्रदेश के ही नहीं, सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के भी वकील जो है सब हड़ताल में जो है सहयोग कर रहे हैं। कुछ वकील तो सुप्रीम कोर्ट के जो है हापुड़ पहुँचे भी थे समर्थन देने के लिए और आज जो है बेंगलोर जो कि कर्नाटका में है, बेंगलोर डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के जो भी अधिवक्ता जो है हापुड़ की घटना को लेकर जो है आंदोलन किए थे और आज वहाँ भी काम नहीं चला। बार काउंसिल ऑफ उत्तर प्रदेश ने जो है अभी जो है जो लेटर जारी किया है उसमें स्पष्ट रूप से कहा है कि आठ तारीख को जो है हम दो बजे प्रयागराज जो बार काउंसिल ऑफ उत्तर प्रदेश का ऑफिस है वहाँ पर मीटिंग होगी और इसके बाद हम आगामी रणनीति को तय करेंगे। तब तक हो सकता है कि जो कमेटी बनाया था योगी जी ने उस पर कोई निर्णय आ जाए और उसको देख के फिर आंदोलन की आगे रणनीति बनाने पर जो है बार काउंसिल ऑफ उत्तर प्रदेश ने लेटर जारी किया है। तो फिलहाल वकील जो है किसी भी कोताही के मूड में नहीं है और हमें लगता है, जैसा कि मैंने पहले भी बताया था कि जो 11 तारीख को लखनऊ बेंच में लगा हुआ है मैटर, वो भी जो है हड़ताल की भेंट न चढ़े। ईश्वर से मनाएँ कि जो है कि आठ तारीख को एक सकारात्मक निर्णय आए और सरकार को सद्बुद्धि आ जाए और जो भी दोषी हो उस पर जो है कार्रवाई करते हुए उसको जो है ये अधिवक्ताओं की जो है जो हड़ताल है, क्योंकि अधिवक्ताओं की हड़ताल लगातार भी चल सकती है, अधिवक्ता झुकने वाले नहीं हैं। पूर्व में भी एक एक महीने तक भी हड़ताल हुई है। हालाँकि उच्च न्यायालय इलाहाबाद ने जो है अधिवक्ताओं पर जो एफआईआर किया गया था उसको जो है स्टे कर दिया है, रोक दिया है, लेकिन जो है अधिवक्ता अभी मानने को तैयार नहीं है। अधिवक्ताओं का मांग है कि जो है हापुड़ के डीएम और एसपी जिन्होंने आदेश दिया उनको हटाया जाए, जिन्होंने लाठीचार्ज का पुलिस वालों को आदेश दिया और उस महिला अधिवक्ता को जो पाँच छः लोग पीटे थे उसको उनको सस्पेंड करना चाहिए जो है। तो फिलहाल तो आगे क्या होगा ये देखना होगा। हम जो शिक्षक भर्ती के आवेदक हैं उनको चाहिए कि जो है अब उन लोगों की इस यही समस्या है कि अगर कोर्ट नहीं चलती है ग्यारह तारीख को तो निश्चित रूप से एक बार फिर से जो है एक लंबी डेट 20 दिन 25 दिन की हो सकती है। इसलिए जो है, चूँकि देखिए अभी तक जब से स्पेशल अपील फ़ाइल हुई है, मेरिट पर अभी तक बात नहीं हुई है और किसी न किसी कारण बस धीरे धीरे ये मामला टलता जा रहा है। समस्या इस बात की है कि 11 तारीख को यदि सकारात्मक सुनवाई हुई तो ही आगे उत्तर कुंजी और अन्य मामलों पर कुछ न कुछ होगा। फ़िलहाल तो दोस्तों रिविजिट वाला जो केस लगा है 11 तारीख को, ईश्वर से मनाएँ कि 11 के पहले अधिवक्ताओं का जो है, जो भी हड़ताल है वो ख़त्म हो जाए और जो मैटर लगा है उस पर सुनवाई हो, क्योंकि लखनऊ हाई कोर्ट बार जो है, अवध बार एसोसिएशन भी जो है हड़ताल में पूरी तरह शामिल है। उत्तर प्रदेश बार काउंसिल जो कि हमारी मातृ संस्था है अधिवक्ताओं की, उन्होंने जो आह्वान किया है तो उससे ऊपर कोई नहीं है। फ़िलहाल तो दोस्तों हम आपको बताना चाहते हैं कि इस बीच जो है भगवान कृष्ण का जो आर्डर आया है, सबसे पहले हमने आपको सूचित किया था कि बिहार में एक लाख सत्तर हज़ार shikshak bharti में जो है बीएड को बाहर करने के लिए कुछ लोग गए थे और उस पर जो है आ, सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा था, हमने आपको बताया ही था पहले ही जिस दिन सुनवाई हुई थी कि सुप्रीम कोर्ट ने आर्डर में लिखा है कि हम आशा करते हैं कि जो है बिहार की सरकार और जो है BPSC Bihar public service commission जो है हमारे आदेश का जो है पालन करेगी। क्योंकि वो डायरेक्ट आदेश इसलिए नहीं दे सकते थे निकालने के लिए कि बिहार के जो बिहार की सरकार है वो उसमें पार्टी नहीं थी। तो जो भी लोग जो भी लोग ये संशय में हैं कि जो पूर्व की भर्तियाँ हैं वो जो है बाहर हो जाएँगे, मेरा स्पष्ट मानना है चूँकि वो लोग जैसे कि अभी छत्तीसगढ़ में आदेश हुआ है छत्तीसगढ़ मामले में कि जब छत्तीसगढ़ की सरकार वहाँ पार्टी नहीं थी, वहाँ सिर्फ राजस्थान का मैटर था, राजस्थान की सरकार पार्टी थी, तो निश्चित रूप से जब तक उस राज्य सरकार को जहाँ प्रभावित होंगे बीएड वाले उनको नहीं सुना जाता, तब तक सुप्रीम कोर्ट डायरेक्ट कोई आदेश नहीं दे सकता। और यही कारण है कि बीएड अभ्यर्थी जो कि छत्तीसगढ़ वाले गए थे उस पर जो है सुप्रीम कोर्ट ने स्पष्ट रूप से कह दिया कि जो है कि इनकी प्रक्रिया आप आगे बढ़ाते रहिए और इनको सुन के मेरिट पर जो है आगे जो होगा। तो मेरा मानना है कि जो उनहत्तर हज़ार shikshak bharti के लोग नियुक्त हो गए हैं वो निश्चित रूप से एकदम से निश्चिंत हो जाइए। किसी भी आदेश से जो है, जो बिहार वाला आदेश है उससे कोई मतलब नहीं है जब तक कि आप जो है और आपकी सरकार जो है वहाँ पार्टी होती अगर देवेश शर्मा वाले मामले में, तब जाके आप डायरेक्ट प्रभावित होते। जब आपने अपनी बात ही नहीं रखी तो कोई भी कोर्ट कैसे जो है वो कर सकता है। फिलहाल तो किसी भी मामले में ज़बरदस्ती चयनितों को और उनको जो है नहीं जाना चाहिए, क्योंकि चयनित जो हैं वो जाएँगे और अगर मैटर खारिज होगा तो निश्चित रूप से उससे उन पर प्रभाव पड़ेगा। इसलिए जब हाई कोर्ट में मैटर चले तो वहाँ पर जब जब विपक्षी आए जो है बाहर करने के लिए तो वहाँ जो है मजबूती से पक्ष रखा जाए। उनको ये जो अभी ए एस बोपन्ना की बेंच द्वारा जो छत्तीसगढ़ बीएड वाला जो आदेश आया है, उस आदेश को दिखाते हुए रिलीफ लिया जाए और आगे फिर सुनवाई किया जाए। फ़िलहाल तो दोस्तों 2018 से लेकर 2023 तक वालों को मेरी नज़र में कोई भी तकलीफ़ नहीं आएगी आगे। कोई भी, देखिए, जो भी अनिरुद्ध बोस का जो आर्डर है, निश्चित रूप से आरटीई एक्ट की धारा तेईस एक तेईस एक के अनुसार उन्होंने इसको जो है रद्द किया था। तेईस दो में स्टेट को पावर है कि वो रिलैक्सेशन की मांग कर सकता है और स्टेट जो है केंद्र जो है उसमें जो है उसको रिलैक्सेशन शिथिलता दे सकता है। निश्चित रूप से जो है इस बात को लेकर चूँकि केवीएस ने खाली शिथिलता मांगी थी और सबको दे दिया गया, इस वजह से जो है सुप्रीम कोर्ट ने इसको रद्द किया था। लेकिन मुझे लगता है कि <clears throat> आगे तेईस दो ही एक हथियार बनेगा और राज्य सरकारें जो है चाहेंगी तो शिक्षक भर्ती में इसको शामिल कर सकती हैं शिथिलता मांगते हुए। लेकिन जो है NCTE भी एक नया गजट ला सकती है, जो कि विकल्प है। फ़िलहाल तो जी ट्वेंटी देशों का जो है बैठक है, तब तक जो है आप लोग धैर्य बनाए रखिए। आगे चलकर जो है जी ट्वेंटी की बैठक ख़त्म होने के बाद बीएड के अभ्यर्थी दिल्ली में एक बार जो है NCTE के ऑफिस पर या फिर जंतर मंतर पर वहाँ एक बार प्रदर्शन ज़रूर शामिल हों जो है, ताकि जो है NCTE पर एक दबाव बनाया जा सके एक नए गजट के लिए। फ़िलहाल तो जो लोग नियुक्ति हो चुकी है या जो नियुक्ति के प्रोसेस में हैं, वो लोग निश्चिंत रहिए। 2018 से 2023 तक की जितनी भी वो है, वो सब सेफ़ है। और आपको बताना चाहते हैं कि देवेश शर्मा जो राजस्थान के हैं, उन्होंने जो है क्लेरिफिकेशन एक एप्लीकेशन डाला है, क्योंकि आर्डर में कुछ भी, कुछ चीज़ें हैं जो कि क्लियर क्लियर नहीं हो पा रही हैं। तो फ़िलहाल जो है जब इस पर सुनवाई होगी क्लियरिफिकेशन एप्लीकेशन पे, तो कोर्ट कुछ जो है क्लियर कर सकता है कि मतलब जो नियुक्त हैं उन पर क्या किया जाए और जो नहीं नियुक्त हैं उन पर क्या किया जाए। देखिए, इससे मतलब नहीं है, क्लेरिफिकेशन एप्लीकेशन अक्सर जो है खारिज भी हो जाता है सुप्रीम कोर्ट से, बहुत कम परसेंटेज होता है कि उस पर तो खारिज हो जाएगा तो उससे कुछ मतलब नहीं है। फ़िलहाल तो जो भी होगा, देवेश शर्मा चूँकि राजस्थान के हैं तो राजस्थान मामले पर वो अपना वो करेंगे। चूँकि यूपी के बीएड धारी जो है वहाँ पे नहीं जाएंगे तो निश्चित रूप से उनको जो है बाहर नहीं किया जाएगा। जैसे कि भी अभी भगवान कृष्ण वाले आर्डर में आपने देखा, उसमें स्पष्ट रूप से सुप्रीम कोर्ट ने लिखा है कि चूँकि बिहार सरकार इसमें पार्टी नहीं थी जो है, इस वजह से हम इसको नहीं वो कर सकते। हम आशा करते हैं कि वो हमारे आदेश का पालन करें, आशा आशा करते हैं, ना कि स्ट्रिक्टली आर्डर।
जब किसी भी बिहार सरकार या फिर किसी भी प्रदेश की सरकार जो कि बीएड को शामिल की है, उसको आप सुनेंगे नहीं तो उसके खिलाफ आदेश कैसे कर सकते हैं? तो इसलिए सुप्रीम कोर्ट ने ऐसा लिखा है कि चूँकि वो पार्टी नहीं है, इस वजह से हम उनको डायरेक्ट तो नहीं कह सकते, लेकिन हम आशा करते हैं कि हमारे आदेश का पालन करें। ठीक है? तो ये सारी चीज़ें हैं। फ़िलहाल तो 2018 से 2023 की जो लोग हैं विज्ञापित पदों वाले, वो सेफ़ है पूरी तरह से। जस्टिस ए एस बोपन्ना की बेंच जो आर्डर दी है, अगर देखा जाए तो सुप्रीम कोर्ट का लेटेस्ट जजमेंट ही जो है, वो माना जाता है। यदि 28 तारीख को उन्होंने जजमेंट दिया जो है बिहार वाले मामले पर और उनतीस को जो है सुप्रीम कोर्ट की ए एस बोपन्ना की बेंच ने अलग आदेश दे दिया और छत्तीसगढ़ बीएड धारियों को राहत दे दिया तो निश्चित रूप से वही आदेश जो कि लेटेस्ट होता है वही माना जाता है, पुराना आदेश नहीं माना जाता है। तो आगे जो भी होगा हम आपको सूचित करते रहेंगे। एक पत्र वायरल हो रहा था जिसको बच्चों ने ही बनाया था NCTE के पास भेजने के लिए, उसमें जो है नए गजट की बात थी, वो थी, कुछ लोग उसको जो है वायरल करके कह रहे थे कि मतलब बीएड को शामिल कर लिया गया है। ऐसा कुछ नहीं है। अभी वो एक लेटर बनाया गया था और उसमें तमाम मुद्दे, वो सारी चीज़ें रखी गई थी कि मतलब कैसे जो है बीटीसी और डीएलएड द्वारा यदि भरा जाएगा भर्ती तो निश्चित रूप से जो है भर्तियाँ खाली जाएँगी। अड़सठ हज़ार पाँच सौ पाँच सौ में खाली गई थी, उनहत्तर हज़ार में कम लोग पास थे। तो इस तरह से जो है उसमें एक प्रोफार्मा बना था, वो सारी चीज़ें जो है फ़िलहाल तो दोस्तों यूट्यूब पर हम आपको बताना चाहते हैं कि इतने फर्जीफिकेशन वाले चैनल हैं, इतने फर्जी चैनल हैं कि जो कुछ भी अगर मिल गया उनको एक लेटर या वो चाहे जो हो, उसको ऐसा चलाते हैं कि जैसे जो है वो सच हो। फ़िलहाल तो हम आपको बताना चाहते हैं कि हमारी ऑडियो को ही ऑथेंटिक माने, हमने आपको हमेशा सबसे सही और सबसे सटीक जो है जानकारी दी है और वही सब सही भी होता रहा है। तो हम आपको बताना चाहते हैं कि हमारे ऑडियो को ही ऑथेंटिक माने और।